हेलो मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। और अभी चल रहा है नवरात्रि का टाइम, तो आज है सप्तमी। और मेरा ना ये सब व्लॉग थोड़ा लेट से जा रहा है क्योंकि आप लोगों को पता ही है कि घर में काम लगे हुए हैं, तो मतलब वीडियो बना ले रहे हैं लेकिन एडिट करने का टाइम बिल्कुल भी नहीं मिल रहा है। तो ये हम लोग सप्तमी के दिन मतलब आ, ये बोले कि चलो आज घुमा देते हैं, क्योंकि मतलब अभी हम लोग की तरफ थोड़ा बारिश हो रही थी, तो ये बोले कि आज घूम लो, पता नहीं फिर कल बारिश होगी या नहीं होगी, जो भी हो। लेकिन मतलब हम लोग घूम लिए ना, बहुत अच्छा किए, क्योंकि ना उसके दूसरे दिन से बारिश होने लगी थी। और आपको तो पता है आज जिस दिन हम ये वीडियो अपलोड करेंगे आज दसवीं रहेगा। तो अभी हम लोग निकल गए हैं। और अभी ना जैसे बारिश की वजह से ना कभी-कभी जैसे बीच-बीच में बारिश हो जा रही थी, तो बहुत कम लोग अभी मतलब आना स्टार्ट हुए थे, बाद में बहुत भीड़ हो गई थी। और अभी जब जैसे हम लोग शाम को छः ही बजे, साढ़े पाँच छः बजे के करीब में ही निकल गए थे, तो पहुँचते पहुँचते छः बज ही गया होगा। तो अभी हल्का हल्का अंधेरा हुआ था और हम लोग ये पहुँच गए हैं। पहला हम लोग का जो मतलब पंडाल था हमारे शहर का, सिटी का, रामगढ़ का, तो वहाँ पे। और यहाँ पे देखिए बाबू और इसके पापा आगे गए, पीछे से हम चल रहे थे। तो ये है ना वहाँ का रेलवे कॉलोनी का पंडाल है। तो यहाँ पे देखिए अभी हम आपको दिखाएंगे। तो अभी हम लोग जैसे यहाँ पंडाल में पहुँचे तो यहाँ बाबू को हम बोले कि जय करो माँ को, तो मतलब ये जय किया। और ना यहाँ पे पूजा चल रही थी, जैसे शाम का टाइम था तो हो सकता है या तो उनका पाठ हो रहा होगा या आरती का टाइम था, तो यहाँ पंडित जी बैठे हुए थे, आप लोग को दिख ही रहे हैं, तो वो मतलब वहाँ पे कथा वगैरह कर रहे थे। तो बस ये पंडाल में, और यहाँ पर मिल गए थे इनके दोस्त, तो ये थोड़ा सा बात वगैरह की है। उसके बाद हम लोग निकल गए घर, मतलब फिर दूसरे पंडाल के लिए।
X I T
exit exit
exit मतलब बाहर और एंट्री मतलब अंदर। हिंदी में पढ़ो क्या लिखा
बाबू का फोटो वोटो ले लीजिए ना। अच्छा आज खाली खाली है, फोटो हो जाएगा। <laughs> कल से नहीं हो पाएगा।
बाबू यहाँ खड़ा।
और उसके बाद ना यहाँ पे ना बहुत अच्छी लाइटिंग रहती है, मतलब हर साल यहाँ पे। वैसे तो अभी इस बार दो तीन साल पे हमको लगता है दुर्गा पूजा अच्छे से हो रही है सबके यहाँ, क्योंकि कोविड की वजह से तो दो साल बंद ही था। और पिछले साल हम गांव में थे, पता नहीं हुआ था कि नहीं हमको नहीं पता। तो बस यहाँ की लाइटिंग ना बहुत अच्छी रहती है, आप लोग देखिए कितना सुंदर, मतलब बहुत अच्छा सजाया रहता है। और अभी अब हम लोग यहाँ घूम लिए हैं और अब चलते हैं दूसरी जगह पे, मतलब जहाँ पे मेले वगैरह लगे हुए हैं ना, जहाँ झूला वगैरह। तो मतलब बच्चे लोग का होता क्या है कि बच्चे लोग झूले खिलौने यही सब, क्योंकि बाबू को ना ये सब पंडाल घूमने में मज़ा नहीं आ रहा था। जैसे हम लोग तीन चार जगह रुके उतरे, बार बार चढ़ रहे थे उतर रहे थे, बाइक से हम लोग आए थे तो, तो ये बोल रहा आप लोग इतना उतर के चढ़ क्यों रहे हैं, मतलब उसको लग रहा था कि ये लोग कुछ देख नहीं, मतलब ये क्या देख रहे हैं पंडाल। तो इसको अभी समझ में नहीं आ रहा क्योंकि इसको बस खिलौने और घूमने से मतलब रहता है, जैसे जहाँ कुछ अलग टाइप से दिखे।
तो बस अभी हम लोग आ गए हैं मेला में और यहाँ पे बाबू को अच्छा लगा क्योंकि यहाँ पे चारों तरफ दुकान वगैरह लगे हुए थे खिलौने के, इसलिए इसको अच्छा लगा। और ये ना कहीं जाता है तो यही चीज़ देखता है कि खिलौने मतलब कहाँ पे मिलेंगे। तो अभी ये बोल ही रहे थे कि तुम इधर उधर नहीं देखना बाबू कि तुमको कुछ ना कुछ दिख ही जाएगा। तो ये तो उसी चक्कर में रहता है कि हमको कहाँ क्या मिलेगा। तो बस अभी हम लोग आ गए हैं, पहले माता का दर्शन कर लेते हैं, उसके बाद मेला घुमाते हैं। तो अभी हम लोग दिखाते हैं आपको। और यहाँ का भी ना बहुत अच्छा रहता है, मतलब जो मूर्ति बनी रहती है ना बहुत अच्छी। तो अभी आप लोग भी यहाँ दर्शन कर लीजिए। तो बस अभी हम लोग वहाँ पे मतलब पंडाल में दर्शन करके और आ गए हैं इधर, जिधर मतलब दुकान वगैरह लगे हुए थे। तो यहाँ घूमने के लिए वैसे कुछ लेना नहीं था, लेकिन होता है ना कि जब गए हैं तो थोड़ा सा देख लेते हैं। तो यहाँ पे बस जो जो सामान लगे हुए थे वही देख रहे थे हम कि ये बोले कि देखते हुए चलो कि अगर कुछ पसंद आएगा तो ले लेंगे जो भी है, क्योंकि ना मतलब बहुत लोग होता है कि मेले में कुछ नहीं लेंगे या जो, लेकिन हमको जो मतलब वो अच्छी हो या ना हो बस पसंद आ गई तो हम ले लेते हैं। जैसे क्वालिटी अच्छी हो या हम ये सब नहीं देखते, क्योंकि हर टाइप की चीज़ लेनी चाहिए और देखनी चाहिए। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये कप प्लेट वगैरह मतलब दुकान था उसका। तो ये बोल रहे थे कि कप क्या करोगी, तो मतलब तो हम बोले हम लेंगे नहीं, हम बस देख रहे हैं, अगर पसंद आ जाएगा तो छोड़ेंगे भी नहीं। आ, पसंद आ जाता तो ले ही लेते, लेकिन हमको यहाँ कुछ पसंद नहीं आया क्योंकि जैसे क्वालिटी इसकी बहुत ही बेकार थी, मतलब अच्छा नहीं था, हमको नहीं सही लगा। और मतलब सबकी अपनी अपनी सोच होती है, जिसको जो पसंद। तो बस हम वहाँ पे बस देख लिए कप वगैरह। और क्योंकि हमको कप का बहुत वो रहता है कि मतलब आ, घर में लेडीज़ लोग हैं तो उन्हीं को पता है ना कि घर में क्या चीज़ की ज़रूरत है, क्या चीज़ की नहीं। मतलब गेस्ट आए तो हमें ही सब चीज़ अरेंज करना रहता है, इसलिए हम ना ये सब चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान देते हैं कि कहाँ से क्या करना है। तो बस अभी हम लोग उधर कप वगैरह देख रहे थे, तो यहाँ पे देखिए बाबू अपने पापा को लेके आ गया है, खिलौने की दुकान पे पहुँच गया है, क्योंकि ये तो बस इसी के इंतज़ार में था कि कब हम खिलौने की दुकान पे पहुँचेंगे। और जैसे इसके पापा, हम बोले कि आज ही मतलब फर्स्ट दिन ही ले लीजिएगा खिलौना, तो ये इसके पापा से इसका डील हो चुका था कि हाँ मतलब आज ले लेंगे और उसके बाद कोई दिन नहीं लेंगे। तो इसको ना बहुत दिन से ये गन का जो छोटी-छोटी गोली वाली गन आती है ना, इस गो मतलब गन का बहुत शौक़ था। एक दिन हमको मीशो में निकाल के और दिखा भी रहा था कि मम्मी इसको ऑर्डर कर दीजिए, हाँ हमको ये गन चाहिए। तब तक हम बोले थे दुर्गा पूजा नज़दीक आ ही गया था, तो हम बोले थे कि बाबू मेला आ रहा है तो उस टाइम हम ले लेंगे हम। तो ये बोला ठीक है, उस टाइम उतना ज़िद नहीं किया। तो बस अभी इसको मेले में उसके पसंद का चीज़ मिल गया है और ये बहुत खुश है।
चलो हो गया ना। अब कुछ नहीं।
आप कल से कुछ नहीं। ला अभी नहीं दीजिए।
बैग में डाल लो।
कल से अब कुछ नहीं।
तो उसके बाद मतलब बाबू का खिलौना लेने के बाद ना यहाँ पे हम आ गए। ये पीतल का मतलब बर्तन वगैरह पीतल ही था शायद, हाँ पीतल का ही था। तो यहाँ पे बहुत टाइप का मतलब छोटा छोटा ना कटोरी और ग्लास रखा था, जैसे लड्डू गोपाल को भोग चढ़ाने के लिए या कोई भी भगवान को। तो ये पता नहीं क्यों ना हमको ये छोटी छोटी चीज़ें देख के ना बहुत लालच आता है, मतलब इतनी सुंदर लगती है ना कि हमसे रहा ही नहीं जाता है। तो और मम्मी भी जैसे साथ में थी, हम आपको बताना भूल गए थे, ये एक बाइक पे मम्मी लोग थे, तो बस यहाँ मेले में हम लोग एक जगह हो गए थे।
भैया सही रेट लगाइए। हाँ सौ रुपया नहीं बोलिए। हाँ।
तो यहाँ मम्मी को हम दिखा रहे थे कि मम्मी देखिए बहुत अच्छा है, तो मम्मी बोले ले लो।
एक सौ साठ रुपये चार ले रहे हैं। एक सौ साठ रुपये दे रहे हैं।
तो हम दो पीस ग्लास और दो कटोरी छोटा छोटा ले लिए थे हमको, क्योंकि मतलब क्वालिटी इसकी अच्छी थी, वज़न था। एक होता है ना कि बहुत हल्के में होती है और दबाने से टूट जाएगी, वैसे कुछ नहीं थी, बहुत अच्छी, मतलब हमको अच्छा लगा तो हम ले लिए। तो ये बोल रहे थे कि तुम लोग आज ही ले ली कि मतलब दो तीन दिन के बाद आती तो रेट थोड़ा कम रहता, क्योंकि फर्स्ट मतलब स्टार्टिंग में ये लोग रेट थोड़ा रखते हैं। तो वहाँ से हम बोले चलिए कोई बात नहीं, अब सस्ता हो या महंगा हो अब ले लिए हैं। तो मम्मी भी बोले कि आजकल सब चीज़ का रेट बढ़ा है तो <laughs> इस हर चीज़ का बढ़ेगा ही। तो बस वहाँ पे हम जो भी हुआ अब ले लिए छोटे छोटे ग्लास और कटोरी, मतलब लड्डू गोपाल के लिए या किसी भी भगवान के लिए भोग चढ़ाने के लिए। और उसके बाद आ गए हम लोग यहाँ मेले में, जहाँ पे झूले वगैरह लगे हुए थे, मतलब उसके बगल में ही था, लेकिन उधर दुकान की साइड में वो झूले वगैरह नहीं रहते हैं, वो साइड में इधर एक साइड में है। तो यहाँ पे आए हम लोग, तो ये बोले कि झूले वगैरह में बैठोगी? तो मतलब आज तक ना हम कभी मतलब शादी के बाद, शादी से पहले तो चढ़े हुए थे, लेकिन शादी के बाद ना आज तक इतनी बार मतलब मेले में आए कभी नहीं चढ़े थे। और यहाँ पे मम्मी आपको दिख ही रही हैं बगल में, तो मम्मी से भी हम पूछे कि मम्मी चढ़िएगा, तो मम्मी बोले कि चलो चलते हैं। तो मम्मी पापा हम और ये और बाबू, मतलब चारों लोग हम लोग ये नाव वाली जो होती है ना इसमें चढ़े। तो बस अभी हम लोग झूला झूल लिए और <laughs> मतलब उतर के नीचे आ गए। और ना बहुत तेज़ वो झूला रहा था हमको, मतलब हमको तो इतना तेज़ डर लग रहा था ना, मतलब हम आपको बता नहीं सकते। बगल में मम्मी बैठी हुई थी, हम उनको पकड़ के और बहुत ज़ोर से चिल्ला रहे थे। मम्मी बोल रही कि तुम आज के बाद नहीं चढ़ना, तुम्हारा हालत ख़राब हो जाता है। तो हम बोले सही में मम्मी हमको बहुत डर लग रहा, मतलब जैसे वो पीछे ले जा रहा था तो अच्छा लग रहा था, लेकिन जब वो आगे की तरफ कर रहा था ना तो बहुत अजीब सा लग रहा था। और जैसे आज भीड़ कम था ना तो वो बहुत देर तक झुलाया, वैसे भीड़ भाड़ रहता है तो वो लोग तीन चार राउंड लगा के उसके बाद बंद कर देते। और आज तो मतलब हम चिल्ला रहे थे अरे बंद करो बंद करो, लेकिन कोई बंद ही नहीं कर रहा था। और उसके बाद ना जैसे हम लोग उतरे ना, उसके बाद हमको मतलब जैसे वो झूले पे उतरने के बाद उससे बहुत अजीब सा लग रहा था, जैसे हमें लग रहा था ना जैसे वॉमिटिंग हो जाएगी, पता नहीं क्यों, मतलब अजीब सा लग रहा था।
तो हम इसीलिए हम आपको बोल रहे हैं कि आप लोग अगर जाएँ मेले में तो ये सब झूले पे नहीं चढ़े बस। और उसके बाद ना हमें पापड़ी चाट खाने का मन किया तो हम इनको बोले तो बोले कि चलो उधर एक पहचान का दुकान है वहीं पे खिला देंगे। तो ये मतलब हमको लगता है ये लोग पहचान इनका होगा इनसे, तो ये मम्मी लोग को नमस्ते वगैरह कर रहे थे। तो बस यहीं पे हम लोग पापड़ी चाट खाए और उसके बाद मतलब बाहर आ, मेले से बाहर आके होटल वगैरह में खाना वाना खा के घर चले आए। और अब इसी के साथ इस व्लॉग का एंड करते हैं।